हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम बताएंगे क्लास टेंथ में जो सब्जेक्ट होता है वो कौन कितने नंबर का होता है। तो देखिए, क्लास टेंथ ऑल सब्जेक्ट, ठीक है, ऑल सब्जेक्ट जो आपका सब्जेक्ट होगा, कौन विषय कितने नंबर का होता है, यानी हिंदी है तो कितना नंबर का होता है, इंग्लिश है कितने नंबर का होता है, ये सब जानकारी जो है इस वीडियो में मिल जाएगा विस्तार पूर्वक। आपको दूसरा कोई वीडियो देखने को ज़रूरत नहीं है। टेंथ क्लास के बच्चों के लिए यह वीडियो है। जो टेंथ क्लास में बच्चे हैं, जो अभी जाने वाले हैं, उनके लिए यह वीडियो है, बाकी दूसरों के लिए ये वीडियो नहीं है। ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। टेंथ क्लास के बच्चे ज़रूर ये वीडियो देखें और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले देखते हैं बिहार बोर्ड परीक्षा क्लास टेंथ ऑल सब्जेक्ट, ठीक है। पहला है हिंदी, यहाँ पे अंग्रेजी में हमने लिखा है और यहाँ पे हिंदी में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इससे, इसके बारे में बात करेंगे हिंदी, ठीक है। जो हिंदी होता है वो कितने नंबर का होता है? हिंदी जो है आपका सौ नंबर का होता है, ठीक है। इंग्लिश, इंग्लिश जो है, इंग्लिश भी आपका सौ नंबर का होता है, जिसमें आपको हिंदी है सौ नंबर, जिसमें आपको पासिंग मार्क्स जो होता है वो तीस होता है। इंग्लिश में भी आपको तीस मिल जाएगा तो आप पास होंगे, वरना आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। मैथ, मैथ जो है सौ नंबर का होता है, ठीक है। मैथ भी सौ नंबर का होता है और इसमें पासिंग मार्क्स जो होता है तीस नंबर, तीस नंबर आपको लाना ही लाना है, तभी आप पास कर पाएंगे, वरना आप फेल कर जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइंस, ठीक है, चौथे नंबर पे है साइंस। साइंस में जो है आपको मिलेगा सौ नंबर नहीं मिलेगा, आपको सत्तर नंबर मिलेगा। सत्तर नंबर का आपका एग्जाम होगा, ठीक है। उसमें भी आपको तीस पर तीस नंबर लाना है, तीस लाइएगा तभी आप पास होंगे, वरना आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद से जो है आपका तीस नंबर जो है आपका प्रेडिकल से मिल जाता है, ठीक है। तीस नंबर जो है प्रेडिकल से मिल जाएगा तो टोटल आपका हो जाएगा सौ नंबर।
ठीक है। अब साइंस में देखिए, साइंस में आपको पढ़ना पड़ेगा तीन ठो विषय, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, भौतिकी, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान। ये आपको तीनों पढ़ना पड़ेगा, तीनों का एक ही में एग्जाम होता है। अब आगे देखते हैं पाँचवें नंबर पे, ठीक है, पाँचवें नंबर पे है सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान। इसमें भी आपका जो है सत्तर नंबर का एग्जाम होगा। पासिंग मार्क्स जो है तीस है, ठीक है, तीस लाना है और तीस नंबर का आपका जो है प्रैक्टिकल होगा, तो सौ नंबर हो जाएगा ये भी। अब देखिए सोशल साइंस में आपको पांच जो सब्जेक्ट है वो पढ़ना पड़ता है, पांच सब्जेक्ट पढ़िएगा, उसका एग्जाम होगा। तो पहला है इतिहास यानी हिस्ट्री, दूसरा है इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र, तीसरा है जियोग्राफी यानी भूगोल, चौथा है पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति शास्त्र, और पांचवें नंबर पर है डिजास्टर मैनेजमेंट यानी आपदा प्रबंध, आपदा प्रबंध, ठीक है। यही जो है आपको Class-10th में पांच सब्जेक्ट पढ़ना होता है और इसी का एग्जाम होता है। टोटल एग्जाम जो है इसी पर आधारित है। बहुत सारे बच्चों को ये सब नहीं मालूम होगा, तो I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, ठीक है।